नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। आज हम मौजूद हैं दिल्ली के कलावती सरन चिल्ड्रन हॉस्पिटल में, इसलिए क्योंकि यहाँ की स्थिति हम आपको दिखाने जा रहे हैं। देखिए, कोरोना का हवाला दिया जा रहा है, लगातार ये कहा जा रहा है कि कोरोना बढ़ रहा है, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो इलाज के लिए आए हुए हैं, लेकिन अंदर उन्हें जगह नहीं मिल रही है, ना ही उनके लिए कोई भी यहाँ पर सुविधा है। यहाँ पर कुछ फैमिलीज ऐसी हैं जो कि फुटपाथ पर लेटी हुई है, कुछ लोग ऐसे हैं जो मास्क नहीं लगाए हैं जिन्होंने। तो आइए आपको दिखाते हैं कि इस कोरोना पीरियड में ये परिवार जो है यहाँ पे किस तरह से अपनी ज़िंदगी जी रहा है और अपना दिन जो है वो बिता रहा है। चलिए आपको दिखाते हैं। आप आइए और सबसे पहले बताइए कि यहाँ आप क्यों हैं?
इलाज के लिए बच्चों के।
किसके इलाज के लिए? अंदर क्या जगह रुकने नहीं दिया जा रहा है, क्या परेशानी है?
कोई नहीं गार्ड भगा रहे करे बाहर बैठो इतनी भीड़ भाड़ नहीं चाहिए।
नू कह देते हैं बेर बेर बाहर जाओ, रुकने नहीं देते।
पहले मास्क लगाइए। दिल्ली में दस और दस से सात बजे तक कर्फ्यू है, सुबह और रात दस बजे से शुरू होता है, पाँच बजे ख़त्म हो जाता है, लेकिन जो सिस्टम है वो सुबह तक चलता ही रहता है। आप ये बताइए कि यहाँ आप बाहर हैं तो क्या जब कर्फ्यू का टाइम होता है तब आप कहाँ जाते हैं?
हम फिर हमने घर जाते हैं।
अपने घर चले जाते हैं?
हाँ।
कहाँ?
जेवर बताओ, दो सौ किलोमीटर पड़ता हम टाइम से निकलते हैं।
यहाँ से कोई सुविधा नहीं दी जा रही है?
यहाँ से क्या सुविधा बताओ, यहाँ पे कब सुबह के आते हैं, फिर हमारे बच्चे की अब दवाई भी नहीं दी थी, उन्होंने कह रहे थे कल आना, एक दिन लेट हो गई थी।
तो आप उनसे बोलते नहीं कि कोरोना टाइम चल रहा है, हम रोज रोज यहाँ नहीं आ सकते हैं, हमें घर भी वापस जाना होता है, अब तो नोएडा में भी कर्फ्यू लग गया है।
हाँ तो वैसे तो हम टाइम से निकलते हैं यहाँ से, फिर वो मना कर देते हैं, अब भी गई हैं अंदर।
तो सुना आपने कि परेशानियां लगातार बढ़ती जा रही हैं, लेकिन इनकी कोई सुनवाई नहीं हो रहा है। इनसे जानेंगे और, और देखिए, रोज़ाना यहाँ पर तमाम बच्चे आते होंगे अपने परिवार के साथ जो जिनका इलाज चल रहा है, और परिवार यहाँ पर परेशान भी रहता होगा। लेकिन ये जो यहाँ पर फुटपाथ पर लोग हैं, ये क्यों है यहाँ पे? आप बता रहे थे इससे पहले कि रजिस्ट्रेशन होते हैं, लेकिन बच्चों को यहाँ पर एडमिट नहीं किया जाता।
मैडम देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने या एम्स ने भी एक नया गाइडलाइन तैयार किया है कि मतलब डेढ़ सौ डेढ़ सौ या एक सौ साठ रजिस्ट्रेशन ही होंगे, डेढ़ सौ या एक सौ साठ रजिस्ट्रेशन ही होंगे। तो ये बाहर गेट पर ही एक काउंटर है, वहाँ पर रजिस्ट्रेशन होते हैं। सिर्फ डेढ़ सौ पेशेंट लेने के बाद में आपका पेशेंट चाहे जितना मर्जी सीरियस हो, कुछ भी हो, आप यहाँ से जाइए।
क्यों, वजह क्या बताते हैं?
कोरोना।
कोरोना वजह बताते हैं, चाहे बच्चा कितना सीरियस हो।
हाँ, सीरियस हो, है ना। उसके बाद इमरजेंसी इस टाइम बिल्कुल फुल है, ठीक है। इसके बाद ये जितने पेशेंट यहाँ पे बैठे हुए हैं, एक ये पास इशू करता है कलावती, जो अंदर वेटिंग एरिया है वो जिसके पास ये पास होगा वही उस वेटिंग एरिया में जा जाएगा। तो अगर एक इतना बड़ा हॉस्पिटल है बच्चों का जो कि दिन के सिर्फ डेढ़ सौ केसेस लेगा, यस यस,
क्या क्या मैं देख सकती हूँ? ये देखिए, ये ये वो पास है जिससे अंदर आपको एंट्री मिलती है और इस पास से ये कंफर्म हो जाता है कि आप वेटिंग एरिया में रुक सकते हैं।
वेटिंग एरिया में रुक,
लेकिन जिसके पास ये पास नहीं है, आप देख सकते हैं रेड कलर का ये पास है, जिसके पास ये पास नहीं है वो अंदर वेट नहीं कर सकता है। उन्हें इस तरह से आप पीछे देखिए, मैं अपने कैमरा पर्सन से कहना चाहूँगी वो दिखाइए, ऐसे फुटपाथ पे वो बैठते हैं। ये वही लोग हैं जिनके पास इस तरह का पास नहीं है। और ये पास कितने का बनता है क्या बताएंगे?
ये पास बनता नहीं है। आग, आग, अगर आपका बच्चा किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में है तो वहाँ से आपको ये इशू जो है होता है।
अच्छा ठीक है। और जिस तरह से ये पास आप देख पा रहे हैं, ये पास इनका है और ये वेटिंग, अगर इनका बच्चा बीमार है या बच्चा एडमिट है तो ये आप वेटिंग एरिया में रुक सकते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो वेटिंग एरिया में नहीं रुक पाते। क्या बेड की कमी है? क्योंकि कोरोना लगातार बढ़ रहा है, सरकार कहती है कि बेड अवेलेबल है पूरी तरीके से। क्या मतलब सबसे ज़्यादा तकलीफ किस चीज़ को लेकर आ रही है?
मैडम देखिए, सबसे बड़ी बात, जब गवर्नमेंट इस चीज़ को डिवाइड कर रही है कि हमारे पास कोरोना के वार्ड अलग है और जनरल वार्ड अलग हैं, तो उसमें मुझे ये समझ में नहीं आता कि सरकार की ये गाइडलाइन कहाँ तक तथाकथित सही है कि मतलब आप खाली डेढ़ सौ पेशेंट लेंगे यहाँ पे। यहाँ पे दिन के दो से ढाई हज़ार पेशेंट बच्चे आते हैं, उसमें डेढ़ सौ पेशेंट लेने के बाद में वो सारे पेशेंट कहाँ पे जो है जाएंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है। एक इतने बड़े हॉस्पिटल में अगर सिर्फ डेढ़ सौ पेशेंट आप पूरे दिन का लेंगे तो बाकी के बच्चे कहाँ पे जाएंगे?
बिल्कुल सही बात है। और बच्चों का ये बहुत बड़ा अस्पताल है। आप बताइए, आप कहाँ से आए हैं?
मैं शकूरपुर से।
शकूरपुर से इतनी दूर से आए हैं, क्या बच्चा एडमिट है यहाँ पर आपका?
बच्चा है।
अंदर वेट क्यों नहीं कर रहे आपके पास पास नहीं है,
अंद, अंदर नहीं अंदर ही एक आदमी जाने दे रहे हैं।
एक आदमी जाने दे रहे हैं।
हाँ बस मजीद के साथ में एक आदमी। दूसरे को अगर देखने भी ज़्यादा जा रहा है तब भी भगा देते हैं, कहते चलो।
क्यों, क्या हवाला किस चीज़ का देते हैं?
कह रहे वो कोरोना की वजह से कह रहे कि दूर दूर रहो।
तो आप यहाँ फुटपाथ पे हैं, यहाँ इकट्ठे आप बैठे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग यहाँ पर नहीं है, तब कोई कुछ आके नहीं कहता?
नहीं नहीं कोई नहीं। अंदर जाने नहीं देते फिर क्या करो।
नहीं, यहाँ पर आप रुके तो यहाँ पर कोई तो आता होगा, कोई पुलिसकर्मी आता होगा या अंदर से सिक्योरिटी आती होगी।
यहाँ कोई नहीं आता। यहाँ नहीं कोई आता।
आप बताइए,
नहीं कोई नहीं आता।
कोई नहीं आता। तो इनकी सुनने के लिए और इनकी जानने के लिए कोई नहीं आता है। और भी लोग यहाँ पर मौजूद है, छोटे छोटे बच्चे भी, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये छोटे बच्चे इस कोरोना पीरियड में, इस पैनिक स्थिति में यहाँ पर हैं और ये इतने छोटे हैं कि इनके फेस पर जो मास्क है वो भी नहीं लगा सकता है, क्योंकि अगर मास्क लगाए तो इन्हें सांस लेने में तकलीफ होगी। आप बताइए, क्या आपके और बच्चे हैं जो अस्पताल में?
आठ साल का बेटा है एक मेरा।
आठ साल का बेटा, क्या परेशानी है उसे?
पस पड़ गई लीवर में।
लीवर में पस पड़ गई है। क्या कह रहे हैं डॉक्टर्स?
अभी ऑपरेशन के लिए बोल रहे हैं।
ऑपरेशन के लिए बोल रहे हैं। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? आप क्यों नहीं है बच्चे के पास?
मम्मी है इसकी।
उसकी मम्मी है। क्यों आपको क्यों नहीं जाने दे रहे? आप पिता हैं और आपका हक भी बनता है कि आप बच्चे को देखें।
बच्चों को संभालने वाला कोई नहीं है।
तो यहाँ पर पुलिस आती है, क्या कहती है पुलिस?
कुछ नहीं होती है।
कुछ नहीं कहती। आप बिना मास्क के भी रहें तो भी कुछ नहीं कहती।
नहीं।
तो आप सुन रहे हैं, एक तरफ जहां ये क्या कहा जाता है कि दिल्ली पुलिस जो है पूरी तरह से अलर्ट है कोरोना को लेकर, तो दूसरी तरफ दिल्ली पुलिस यहाँ आती है, इन्हें देखती है, लेकिन कुछ कहती नहीं है, चाहे इन्होंने मास्क पहना हो चाहे नहीं पहना हो, इनकी तकलीफ लगातार बढ़ती जा रही है। आप बताइए कि आप यहाँ किस लिए हैं?
मैं तो इन लोगों के साथ में आई हूँ।
आप सभी साथ में हैं, तो एक परिवार है ये साथ में है, क्योंकि इनका बच्चा जो है वो अस्पताल में है, लेकिन अंदर रुकने नहीं दिया जा रहा है। कुछ एक यहाँ पर बुजुर्ग महिला, उनसे जानेंगे। आप बताइए कि आप यहाँ पर क्यों हैं?
बेटा वहाँ साफ़ सफ़ाई चल रही है ना सुबह जब हम बाहर निकाल दिए ना बोले भाई बाहर चले जाओ थोड़ी देर के नहीं फिर आ जाइए यहाँ।
क्या आपका कोई बच्चा अंदर है?
हाँ मेरा बच्चा वहाँ है आईसीयू में लड़की है हाँ।
आईसीयू में है। तकलीफ क्या है?
उसके अंदर बेटा पस पड़ रहा है।
अच्छा, ये बच्चों का इतना बड़ा हॉस्पिटल है, लेकिन आप लोगों को अंदर वेटिंग एरिया में वेट करने नहीं दिया जा रहा है, आपको यहाँ फुटपाथ पर भेज दिया जाता है। क्यों ऐसा हो रहा है? दिल्ली सरकार तो कहती है हम सभी के लिए काम कर रहे हैं, हम बेहतर स्वास्थ्य सेवा दे रहे हैं।
चले जाएँगे थोड़ी देर में बेटा अभी वहाँ साफ़ सफ़ाई चल रही है जब वो बैठन देना है फिर तो वो शाम को तो खूब कह दे बैठो उठो खूब कैसे बना के फिर तो।
अच्छा, तो देखिए, जिनके पास पास है उनको तो वहाँ अंदर बैठने दिया जाता है, लेकिन जिनके पास पास नहीं है उनको बैठने नहीं दिया जाता है। और कुछ लोग ऐसे हैं वो ये कहते हैं कि हम कहाँ से पास लेके आए, हम उतने अमीर तो नहीं है, अगर अमीर होते तो हम किसी बहुत बड़े प्राइवेट अस्पताल में अपना इलाज करा सकते थे, लेकिन हम इतने बड़े सरकारी अस्पताल में यहाँ पर इलाज करा रहे हैं अपने बच्चे का। बेबस है, परेशान है, लेकिन इनकी कोई सुनने वाला नहीं है। तो एक तरफ जहां कोरोना का हवाला दिया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने बच्चों का इलाज कराने के लिए इस अस्पताल में आए हैं, जिसका नाम है कलावती सारन चिल्ड्रन हॉस्पिटल, लेकिन दूसरी तरफ उन्हें बाहर वेट करना पड़ रहा है। और इतनी गंदगी आप पीछे देख सकते हैं, इतनी गंदगी है, और मास्क ये पहने या ना पहने दिल्ली पुलिस भी इन्हें कुछ नहीं कह रही है। एक तरफ दिल्ली पुलिस को बहुत बड़ा चढ़ाकर उनकी तस्वीर दिखाई जा रही है, दूसरी तरफ लेकिन दिल्ली पुलिस जो है इन्हें मास्क लगाने पर कुछ नहीं कहती है। देखिए, हम ये नहीं कह रहे हैं कि अस्पताल में बेड की कमी है या अस्पताल में सही स्वास्थ्य व्यवस्था नहीं है, लेकिन उसके जब इन लोगों से बात करी तो पता चला कि आखिरकार इस बाल अस्पताल में कितनी ज़्यादा कमी है। डेढ़ सौ रजिस्ट्रेशन होते हैं, उसके बाद रजिस्ट्रेशन नहीं होते, हवाला दे दिया जाता है कि कोरोना है, और ज़्यादा बच्चे नहीं ले सकते, एडमिट नहीं कर सकते, चाहे बच्चा कितना भी सीरियस हो। इतनी तकलीफ इन माँ बाप को झेलनी पड़ रही है, लेकिन हम लगातार आपको ग्राउंड जीरो से तस्वीर दिखा रहे हैं और ऐसे कुछ और अस्पतालों के बारे में भी आपको दिखाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, आप बने रहिए Newz World India के साथ।